दोस्तों स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल में और इस वीडियो में। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Blogger अकाउंट पे अपना Domain Name कैसे ऐड करते हैं। पहले समझ लेते हैं, ठीक है। पहले आप अपना डेमो देख लो। ये आपका मान लीजिए वेबसाइट है Prakash art one two three dot blogspot dot com. इसमें मैं अपना डोमेन मनपसंद जो अवेलेबल है इंटरनेट पे उसको ख़रीदने के बाद ऐड कैसे करेंगे। तो जो मैंने ख़रीदा है उसका नाम है प्रकाश आर्ट डॉट इन। मतलब ये कि ये U R L Prakash art dot in हो जाएगा, ठीक है। कैसे करना है तो आपका Blogger अकाउंट ओपन करो, सेटिंग में जाओ और फिर यहाँ पे लिखा है ब्लॉग एड्रेस, यहाँ पे edit sorry setup third party URL पे क्लिक करो इस तरह से। फिर यहाँ पे जो आपने Domain Name खरीदा है उसको एंटर करो, जैसे लिखा प्रकाश आर्ट डॉट इन, तो यहाँ पे डब्लू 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 लगाना पड़ेगा लगाना पड़ेगा आपको। फिर उसके बाद dot P R A K A S H A R T dot in. अब सेव करते हैं, आगे के प्रोसेस बताएगा क्या करना है। देखिए लिखा है we have not been able to verify your authority to the domain name. अब चलते अपन Domain Name सेक्शन में, जहां से आपने Domain Name खरीदा है। मैंने गो डैडी खरीदा था, वहां का पेज ओपन कर लिए हैं। अब यहाँ पे डोमेन्स जो है आपका, उसके सामने आप देख सकते हैं यहाँ पे डीएनएस लिखा है, उस पर आपको क्लिक कर देना है इस तरह से। अब यहाँ पे कई सारे ऑप्शन आ गए, आपको इग्नोर करना है। सबसे पहले आपको ऐड बटन इस तरह से दिया हुआ है, वहाँ पे आपको क्लिक करना है। और फिर यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है आपका क्या लिखा है यहाँ पे W W level name level और होस्ट, ठीक है। तो डब्ल्यू डब्ल्यू में सी नेम, तो अपन को क्या करना है, सी नेम यहाँ पे सेलेक्ट करना है ऐसे। फिर यहाँ पे होस्ट डब्ल्यू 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 लिख देना है, जो कुल मिला के यहाँ पे लिखा हुआ है, मतलब इसको कॉपी करना है। फिर इसको कॉपी कर लेना है और अब इसको पॉइंट टू में पेस्ट कर देना है। मतलब इसको कॉपी डब्ल्यू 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 डॉट को कॉपी करके यहाँ होस्ट में पेस्ट करना है और पॉइंट टू में इसको पेस्ट करना है, ठीक है। अब अब इसको सेव कर दो। क्या लिखा है, there was in the process your please try if the issue the contact support. क्या डब्ल्यू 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 डॉट ठीक तो है, शायद स्मॉल लेटर में होगा, स्मॉल ही तो लिखे हैं अपन। सेव करते हैं।
सी नेम कभी कभी मान लीजिए नहीं ले रहा है तो उसको अपन कुछ नहीं करते, सी नेम ही करना पड़ेगा। सेव कर रहे हो नहीं रहा है, क्यों नहीं हो रहा है? कभी कभी हो जाता है टेक्निकल प्रॉब्लम, तो जब तक ना हो जाए तब तक आपको ट्राई करना करते रहना है। मान लीजिए ये नहीं हो रहा है तो इसको हटाओ, इसको कॉपी करो, इसको पेस्ट करो यहाँ पे। अरे कुछ ना कुछ दबते ही जाता है। अब इसको कॉपी करो इस तरह से और इसको पेस्ट कर दो यहाँ पे। अब सेव होता है क्या? सेव हो गया। देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे सी नेम में ये आ गया नेम की जगह, और उसको भी इधर ही पेस्ट करते हैं। एक बार फिर ट्राई करके देख लेते हैं। ऐड करते हैं इस तरह से, सेलेक्ट सी नेम करते हैं, होस्ट में इस तरह से अपन इसको कॉपी करते हैं, इसको अब इसको पेस्ट करते हैं, अब इसको कॉपी करते हैं, अब इसको पेस्ट करते हैं, सेव करते हैं। There was a process error, paste the content, the content service. A पे सेलेक्ट करके देख लेते हैं एक बार क्या होता है। इनवैलिड नेम सर्वर हो सकता है, इसको सेव करके देखते हैं। ये भी नहीं हो रहा है, कुछ तो है नहीं, सी नेम ही था, ये तो अटक गया, एरर दिखा रहा है। हो सकता है जो यहाँ पे सी नेम हो एट द रेट, इसको चेंज करना है। तो मतलब क्या डब्ल्यू डब्ल्यू पहले से लिखा नेम में, वैल्यू में अपन को ये ऐड करना है, तो इसको कॉपी करते हैं, मतलब वैल्यू में इसको ऐड करना है, ठीक है ना, मिस्टेक मत कीजिएगा। एट द रेट को अपन इसको क्लिक करते हैं यहाँ पे, point two at the rate को हटा के ये करते हैं, सेव करते हैं, होता है कि नहीं होता देख लेते हैं। देखिए सेव हो गया, ठीक है। तो मेरे ख्याल से पहले से ऐड रहा, उस वजह से कभी-कभी प्रॉब्लम हो जाती है। अब इसमें क्या लिखा है, एक घंटे का टाइम लगेगा इसको एक्टिव होने में, मतलब W W dot Prakash dot in. तो अपन इसको कॉपी कर देते हैं। अब न्यू टैब में देखते हैं ओपन हो रहा है कि नहीं हो रहा। अभी नहीं होगा क्योंकि ये एक घंटे का समय लग सकता है, तो अभी देखते रहते हैं, आप कनेक्टेड रहिए। हो सकता है मैं वीडियो को फास्ट कर दूं, आप यहाँ पे टाइम देखते रहिए, एक उन्नीस दिखा रहा है ना, एक घंटे बाद जस्ट अपन कम वापस आएंगे।
दोस्तों मैक्सिमम चार घंटे का टाइम लगता है, लेकिन शायद बीस मिनट में ही काम हो गया। देख सकते हैं आप यहाँ पे W W dot Prakash art dot in लिखा हुआ है। रिफ्रेश करके देख ले, दिखा देता हूँ मैं आपको पेज इस तरह से। और यहाँ पे भी आप व्यू ब्लॉग करेंगे तो प्रकाश आर्ट डॉट इन ही दिखाई दे रहा है, मतलब कि हमारा Domain Name एडजस्ट, मतलब कि एड सेट हो चुका है। अब कभी-कभी ऐसा होता है ना, कुछ लोग डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट नहीं लगाते हैं, डायरेक्टली प्रकाश आर्ट डॉट इन या आपका Domain Name क्लिक करेंगे तो उस स्थिति, उस स्थिति में हमारा ये ब्लॉग जो है ओपन नहीं होता। देख लीजिए, गोडैडी से मैंने परचेस किया था तो गोडैडी का पेज खुल रहा है। तो उस स्थिति में, उस स्थिति में करना क्या होगा, डोमेन मैनेजर जैसा अपन ओपन किया था, ठीक है, नीचे आप इस तरह से कुछ लिखा रहेगा फॉरवर्डिंग, आपको एडिट बटन पे क्लिक कर देना होगा। अभी फिर से बैक करके दिखा दूँ आपको, क्योंकि जो नया यूज़र रहता है उसको शायद समझ में नहीं आएगा इजी तरीके से। तो पूरा स्टेप बाय स्टेप क्या-क्या हुआ है वो मैं बता दूँ। अपन डीएनएस पे गए थे तो डोमेन को अपन ऐड कर दिए, ठीक है। अब फिर से वापस से डीएनएस पे जाते हैं। अब यहाँ पे फॉरवर्डिंग लिखा हुआ है, domain not setup, sub domain not setup. तो डोमेन में अपन को ऐड करना है फॉरवर्ड टू HTTP, दो बिंदी जो लगा रहता है इसको क्या बोलते हैं याद नहीं मेरे को, सेमी कॉलन बोलते हैं शायद, और डबल स्लैश और फिर W W dot forward to. आप देख लीजिए, समझ लीजिए बात को, ठीक है। कोई व्यक्ति मान लीजिए डब्ल्यू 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 डॉट नहीं लगा रहा है, सीधा प्रकाश आर्ट डॉट इन लिख रहा है या आपका डोमेन जो भी है वो लिख रहा है, तो उस स्थिति में पेज नहीं खुलता। तो हमको करना क्या है, यहाँ पे forward to H T T P S रहेगा, ठीक है। अब ऑटोमेटिकली फॉरवर्ड हो जाएगा ये W W W dot Prakash art dot in, ऐसे लिख देना है, बस इतना करना है आपको परमानेंटली के लिए, ठीक है। कोई भी क्या बोलते हैं पूरा यूज क्या वो W W dot domain name नहीं लिखता है उसके लिए, ठीक है। अपन को यहाँ पे समझना है फॉरवर्ड टू ये, फिर यहाँ पे यूआरएल आपका जो हो लिख देना है, फिर फॉरवर्ड ओनली करना है, ठीक है। अब इसको सेव कर दीजिए। अब इसमें भी टाइम लगता है, अधिकतर इसमें कहीं लिखा होगा पता नहीं, इसमें भी एक घंटे का टाइम लगता है। डोमेन ये है, फॉरवर्ड हो जाएगा ऑटोमेटिक HTTPS या डब्ल्यू डब्ल्यू लगाओ चाहे ना लगाओ, ठीक है। अभी जैसे अपन इसमें नहीं लगाए थे, अब इसको एक बार रिफ्रेश करके दिखा दूँ फॉरवर्ड हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अभी भी नहीं होगा क्योंकि अभी हमने ऐड किया था।
तो इसके लिए भी पाँच से दस मिनट का पॉज कर देते हैं इस वीडियो को, ठीक है। दोस्तों फिर से वापस आ गए हैं। अब जो मैंने आपको पहले बताया था फॉरवर्ड डोमेन www dot के बिना वेबसाइट जो खुले कैसे करना है, उसका भी सेटअप ऑटोमेटिकली सेव हो गया है। पहले तो आप देख लीजिए W W dot Prakash art dot in. अब मैं इसका डब्ल्यू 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 डॉट को हटा रहा हूँ, ठीक है। अब एंटर करते हैं, अब देखेंगे कि ऑटोमेटिक खुल गया। अब यदि न्यू टाइप की बात करें तो जैसे देख लीजिए यहाँ पे पहले हमने प्रकाश आर्ट डॉट इन लिखा था, इससे पहले कोई डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट नहीं लिखा हुआ है। इसका यू आर एल यदि आप ऑल सेलेक्ट करके कॉपी भी करते हैं तो यहाँ पे डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट नहीं लिखा हुआ है, देख रहे हैं ना। लेकिन अब इस चीज़ को मैं रिफ्रेश करता हूँ तो देखिए हमारी वेबसाइट ओपन हो रही है इस तरह से। तो इस तरह से आप कंप्लीटली डोमेन नेम को सेटअप कर सकते हैं और फॉरवर्ड भी कर सकते हैं कि कोई भी व्यक्ति बिना डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट के ओपन करे तो वेबसाइट ओपन हो जाए। बस इतना ही था इस वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।